आज हम करनाटका के अंदर identity politics की बात करने वाले हैं करनाटक जो कि हिंदोस्तान का एक state है और और मेंली सौथ हिंडिया में आता है हम देखेंगे किस तरह से करनाटक के अंदर identity के basis के उपर politics होती है मैं आपको identity का मतलब समझाओंगा लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि हमारे पूरे topic का नाम है identity politics in Karnataka और उसके आगे इसके अंदर आता है shifting paradigms मतलब कि हम देखेंगे किस तरह से Karnataka के अंदर identity politics होती है और उसी के साथ साथ हम इसके अंदर देखेंगे shifting paradigms shifting paradigms का यहां पे क्या मतलब है आपको नाम थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा लेकिन इसका मतलब यही है किस तरह से time time के ऊपर कarnataka के अंदर changes आती है कarnataka की politics के अंदर क्या shift आ रहे है क्या trends हैं बहां पर किस तरह की राजनिती हो रही है अगर बहां पर identity politics हो रही है तो किस तरह से हो रही है उस चीज की यहां पर बात की जाएगी तो हम इसके अंदर यही देखेंगे कि किस तरीके से बहां पर यह सब changes आ रही है, time to time किस तरह से वहाँ पर राजनिती हो रही है, इसी चीज़ की बात की जाएगी तो सबसे पहले हम इसके अंदर identity politics का मतलब देखेंगे, identity politics का मतलब क्या होता है जैसे कि यहाँ पर definition लिखी है, identity politics refers to a political position based on interest, opinion and perspectives of the social group with which the people identify themselves this definition का मतलब यह हुआ, identity politics का यहाँ पर मतलब यह हुआ, मतलब कि राजनिती हो रही है एक social group के basis के उपर जिससे आप उस social group के basis के उपर अपने आपको जो है recognize कर रही है, मैं आपको और अगर easily समझाओं, तो इसका मतलब यह हुआ कि एक social group के basis के उपर राजनीती हो रही है जैसे कि for example मैं राजपूत हूँ तो इसका मतलू यह है कि मैं राजपूतों के उपर राजनीती कर रहा हूँ मैं राजपूतों के इंटरस्ट को आगे रखूँगा मैं कहूँगा कि राजपूतों को परतारिद किया जा रहा है मैं राजपूट्स के डिमार्स को आगे रखूँगा इसी तरह से मज़ब के अधार के उपर हो सकती है मज़ब के अधार के उपर लोग अपने आपको identify कर सकते हैं जैसे कि कोई कहे कि हम Muslim होते हैं और हम Muslims की राजनिती करेंगे ऐसे ही जाद के नाम पे राजनिती हो सकती है जैसे कि कोई कहे कि दलितों के नाम पे राजनिती होगी तो इसी तरह से जब एक व्यक्ति या एक political party एक social group के basis के उपर अपने आपको identify कर दे लगते हैं और उसके basis के उपर राजनिती होती है उसी को हम identity politics कहते हैं फार एक्जेंपल हिंदोस्तार के अंदर बहुत सारी political parties हैं जो identity politics करती है जैसे कि अगर आप शिप सेना की बात कर लो वो सिर्फ हिंदूओं के उपर आजनिती करते हैं हिंदूओं के इंटरस्ट की बात करते हैं हिंदूओं को बचाने की बात करते हैं बहीं दूसरी और अगर मैं अकाली दल की बात करूँ वो सिर्फ सिखों की बात करते हैं मैं अगर AIMIM की बात करूँ जो कि असुसदीन की party जो कि ओवेश्य की party है वो हमेशा है muslims की बात करते हैं तो इसी तरह से ये जो अलग-अलग parties होती है जैसे बहुजन समाज party है मायवती की वो जो हैं दलितों की बात करते हैं बहुजन समाज की बात करते हैं तो जब राजनिती किस basis के उपर होती है राजनिती एक social group के basis पे होने लग परती है कि मैं तो डोगरा हूँ और मैं चाता हूँ कि डोगरों के interest को फुलफिल किया जाए क्योंकि हमें कश्मीरियों ने पहले से दवा के रखा हुआ है तो मैं बहार निकलूँगा और कहूँगा कि मैं जो है वो डोगरा के interest की बात करूँगा और जब मैं डोगराओं के उपर आजनिती कर रहा हूँ इसका मतलब मैं identity politics कर रहा हूँ identity politics का simple meaning ही यही होता है कि अपने आपको एक group के साथ पैचानना अपने आपको एक group के साथ रिकेगराइज करना चाहे वो caste हो, चाहे वो gender हो, चाहे language हो, चाहे यतनिसीटी हो language के basis के उपर कैसे? मान लो कश्मीरी है, कश्मीरी leaders उठेंगे, बोलेंगे हम कश्मीरियों के interest की बात करेंगे तो वो क्या है? वो identity politics है जैसे कि यहाँ पर, जो है, लीजन के basis के उपर, मैं आपको बदा दिया gender के basis के उपर, महिलाओं के नाव पर राजनेती करना यह कहना कि हम महिलाओं के, क्या बोलते है, हकों की बात करेंगे महिलाओं को पहले से ही परताडिक किया जाता है that is also identity politics, उसके बाद इसके अंदर ethnicity की बेसिस के उपर है मतलब कि अपना एक group होना, एक social group के बेसिस के उपर अपने आपको identify करना यह ethnicity होता है, जैसे कि मालो reason के आदार के उपर politics करना कि मैं जम्मू का रहने वाला हूँ और जम्मू के लोगों की नोकरिया जो है, वो बिहार के लोग शीन रहे हैं तो यह यह राजनीती होती है, इसी को identity politics कहते हैं तो हम देखेंगे किस तरह से कनाटक के अंदर identity politics के अंदर shift आए हैं, वहाँ पे किस तरह से identity politics होती है और उसी के साथ साथ इसके अंदर mobilization and wing of a people of one or more social groups on the basis of above, above मगरो यह aspects are markers of identities is popularly known as identity politics जैसे कि मैं आपको बता दिया, लोगों को इन सब groups के basis के ओपर mobilize करना, इकठा करना, उनके board हासिल करना और उसी के साथ साथ इन जब लोगों को इन basis के ओपर mobilize किये जाता है, board हासिल किये जाते हैं उसी को हम identity politics कहते हैं identity politics की प्रकार की हो सकती है, जैसे इसके main markers है, caste based identities मतलब कि जात के नाम पे राजनिती, जात के नाम पे identities होना कि हम दलित समुदाई के लोग हैं, कि हम राजपूत समुदाई के लोग हैं, कि हम ब्रहमिन समुदाई के लोग हैं तो ब्रहमिन के नाम पे राजनिती, डलीद के नाम पे राजनिती, और उसके बाद राजपूत के नाम पे राजनिती, और हमारे देश में खूब खूँ होती है, हमारे देश में आज भी देखना आपकी कास्ट के नाम पे अपने आपको इडेंटिफाई किया जाता है या नह तो आपका एक identity है या नहीं है, उसी को हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, जैसे कि आप किसी एक region से आते हो, अगर आप रामबन से हो, आप बद्रवा से हो, तो आप उस region के साथ अपने आपको identify करने की कोशिश करते हो, या तो आपकी कोई ना कोई identity है, या तो आपकी इजात के नाप पर identity होगी, या आपकी मज़ब के नाप पर होगी, या फिर जिस region से आप बलॉग करते हो, आपका होके मैं बद्रवाही हूँ, आप बोलो के मैं रामबन से हूँ, डोड़ा से हूँ, तो कोई बोलेगा मैं अध के नाप पर और उसके बाद language based, मतलब की बास्षा के नाप यह हो सकता है वाई, जैसे कि जम्म कुश्मीर के अंदर पहारी people हैं, पारी speaking people, तो वो हमेशा SD status की demand कर रहे थे, उसके बाद बहुत अलग-लग बास्षा ही हैं यहां पर, गोजरी है, गोजरी बास्षा वाले protections के आराड आड no matter, के अदर हमें把它es देखने को मिल रही हैं, मतलब की किस तरह से करनाटिका की bisc की प्ालिटिक्स के अंदर हमें changes देखने को मिल रही है, क्या वो अलग-लग फेजीज है pliers हम यहां पर डिसकस करेंगे, हम यहां पर यही ए भी डिसकस करेंगे, किस तरह से identity, ज सर्माज है वो जढ़ातर रूरल अरिया से संबन्द रखते हैं मतलब गाउं शेतर से बहां पे जढ़ातर लोग आते हैं तो बहां पे जो सुसांटी जो है वो गाउं में जढ़ाते हैं उसके बार इसके को वहाँ पे polarization कर सकें और इसलिए identity जो है वहाँ पे काफी ज़्यादा role play करती है मतलब कि कोई भी political party जो है वहाँ पे सरगार नहीं मना सकती है बिना religion या caste का card खेले उसके बाद सके अंदर आता है तू communities हैं वहाँ पे अगर मैं करनाटेल की बात करता हूं वहाँ पे अर्ज़ों तो community आती हैं जो कि बड़ी popular communities है और उनका बड़ा रोल है करनाटेल की politics के अंदर एक तो वहाँ पे हैं Lingayet Community और दुसरी वहाँ पे हैं Bokeleiga community कौंसे communities हैं दो communities हैं करनाटेल कह यंदर ईक है Lingayet Community और ईग है Boccaligar community और जो लिंगायit Community है न, इनकी 17% population कितनी 17% population है करनाटका के अंदर और यह 120 सीटों को dominant करते हैं करनाटका की politics के अंदर तो तो आपको यहां पे देखने को मिल रहा होगा कि यह जो लिंगायद community है इनकी dominance है वहां पे इनकी population भी 17% है और 120 सीटे वहां पे इनकी dominance है मतलब कि अगर आपको 120 सीटें जीतनी है तो वहाँ पे आपको लिंगायद कम्यूनिटी को खुश करना होगा तो आप देख रहे हैं किस तरह से आइडेंटेटी पॉलिटिक्स यहाँ पे खेली जाएगी मतलब कि एक कैंडिडेट को एक पॉलिटिकल पार्टी को जितने के लिए क्या करना होगा लिंगायद कम्यूनिटी को खुश करना होगा अगर लिंगायद कम्यूनिटी खुश तो 120 सीटें जो है वो पास आ गई है तो 120 सिटेंट डिरेक्टली हमें लिंगायत कम्मुनिटी से मिल जाएंगी, लिंगायत सक्षन से मिल जाएंगी आगर हम इनको खुश कर देते हैं, इनके लिए काम करते हैं, तो अब देख रहे हैं किस तरह से आइडेंटिटी की पॉलिक्स अब यहाँ पे होगी, पॉलिटिक उस में से 10 cm जो हैं वो लिंगायत कम्मुनिटी से आते हैं, तो आप वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पे दिखेगा कि किस तरह सी यहाँ जो आइडेंटिटिटी है वो अपना डोल प्ले करकती है, इसलिए रोल प्ले कर रही है, क्यूंसी के भुशम यह सार सीटों को ऌमिनेरट करते हैं तो यह जो सार सीटे हैं, ये भी बड़ी मयाखपूर्न है ये किंड एक काम करती है, बोकल लीग wedge community तो बोकल लीग Weird community को अगर खुश करोगे आप तो और सार सीटे आपको मिल जाएंगी तो यहाँ पे भी identity का कार खेला जाएगा नहीं खेलायागा, यहाँ से भी एक leader उठाय जाएगा political party के दोरा, political party का focus रहेगा कि इन लोगों को खुश किया जाए ताकि इनके vote लिये जाए, तो इस तरह से हम देखते हैं कि यह जो दो communities हैं, इनके basis के ओपर जो है, यहाँ पे identity politics भी होती है, उसके बाद इसके अंदर आता है दलित identity politics, उसके बाद यहाँ पे दलित की community है, दलित की population भी बड़ी है कनाडिरा के अंदर, तो कुछ leaders क्या करते हैं, वो दलितों के नाम पे vote हासिल करते हैं, दलितों को guide करने की कोशिश करते हैं, वहाँ पे उनको जो है, वो अगर यह दो communitys खुश, तो मालो एक political party की सरकार बन गई, तो identity का इस्तेमाल किया ने किया, समुधाय के नाम पे राजनेती हुई नहीं हुई, उसके बाद दलितों को खुश करना है, तो दलितों को board bank लेने के लिए दलितों को खुश करना है, उसके बाद इसके अंदर आता अगर भी थे, दोनों के वीच एक race थी, लेकिन उसके बाद सीधा रमाइया को CM बनाया गया, सीधा रमाइया जब CM बने तो उस वक्त इंडेनाशनल कॉंग्रस ने मेजॉटी हासिल की करनाटगा के अंदर, उन्हों आपने आपको रिवाइब किया, उससे पहले BJP की सरकार ही वहां पे 2018 में, जैसे ही इंडेनाशनल कॉंग्रस ने अपने आपको रिवाइब किया, लेकिन वो लिंगायद कम्मुनिटी को ज़्यादा खुश नहीं कर पाए, यहां पे अपने वोट हासिल नहीं कर पाए, वो ज्यादा तर, लिंगायद कम्मुनिटी के अंदर अपना वहां पे वो अपना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है, लेकिन अगर हम मेज़र ली देखें, तो लिंगायद कम्मुनिटी के अंदर उनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है, लेकिन फिर भी उनके पास 224 टोटल सीटें थी, तो 224 अगे टोटल सीटें थी, 120 में से हाफ के आसपास, हाफ से थोड़ा से कम सीटें ली है, और यहां से भी सीटें खीची न, तो उससे क्या हुआ, आई एंसी यहां पे जीद गी, उसके पाद इसके अंदर आता है लीजन प्लस पोलराइजेशन, लीजन के नाप भी वहां पे वोड हासिल किये जाते है, लीजन को आई एंसी यूज़ करके यहां पे आई एंसी यूज़ की जाती है, लीजन के नाप भी वोड हासिल किये जाते हैं, और उसके बाद इसके अंदर आता है, आई एंसी की विक्ट्री होती है, उसमें यह मलीक अर्जुन खरगे जो थे, उस वक्त वो आई इंसी यह क नेशनल प्रेजेंट बनाया गया, क्या बनाया गया, नेशनल प्रेजेंट बनाया गया, मलीक अर्जुन खरगे को, पहले कॉंग्रस के अंदर कॉंग्रस की फैमिली में ऐसे ही प्रेजेंट बनता था, सोनिया गांधी 20-25 सान पता नहीं कितना वो प्रेजेंट रही, लेकि मली करजुन खरगे जो है वो कहां से आते हैं करनाटगा से आते हैं तो क्या हुआ जैसे करनाटगा के अंदर विक्ट्री हुई INC की तो यह वहां पे पता चल गया वहां पे यह शोर हो गया कि मली करजुन खरगे ने करनाटगा के अंदर काम किया है और करनाटगा में मली करज तो इसलिए इसलिए वह मली करणचन करण खरगे की क्या था परफॉंटिस वहाँ पर आपको आपको राइस किया है वहाँ पे अगर मैं करनातिका की पॉलिक्स की बात करूँ तो वहाँ पे बीजेपी भी अपने आपको राइस कर रही है 1990 के बाद after 1990 क्या हुआ BJP न अपने आपको वहाँ पर राइस किया है BJP न भी अपना dominance वहाँ पर रखा है तो करनाटगा की politics में BJP भी coffee dominating है वहाँ पर BJP भी है 18 की election में BJP वहाँ पर जीती थी दो दो इंडियनेशनल कॉंगर्स और BJP यह तो mainstream national political parties आगी और एक वहाँ पर JDS है और यह जो तीन parties है यह काफी ज़्यादा करती है करनाटगा की politics को तो आपको देखने को मिला किस तरह से करनाटगा के अंदर identity के basis के उपर identity के आदार के उपर वहाँ पर politics होती है किस तरह से होती है हम देखते है वहाँ पे कुछ communities है लेंगायन community है उसके बाद यहाँ पे जो है बोकालिगा community है दलितों का बोड है लीजन है इन सब चीजों का इन चार चीजों को इस्तिमाल करना होगा किसी को अगर वहाँ पर चुनाव जीतना है तो इसलिए इन चार चीजों को इस्तिमाल करके इन चार समुदाओं को खुश करके क्या किया जाता है political parties वहाँ पे अपना चुनाव जीतनी है तो इस तरह से हम देखते हैं कि करनाटिका के अंदर किस तरह से identity के basis के ओपर politics होती है और वहाँ पे जो main political parties है उसमें से BJP आती है, International Congress आती है और एक local वहाँ पे political party आती है जिसका नाम है JDS तो इस तरह से हम करनाटिका की politics की बात करते हैं और उसी के साथ साथ हमें ये भी देखने को मिलता है कि 1990 के बाद BJP ने भी वहाँ पे अच्छा परदर्शन किया है और साथी साथ मलीक अरजुन खरगे की वहाँ पे credibility और authenticity बढ़ती है जब करनाटिका के अंदर International Congress की शांदार जीत होती है क्योंकि मलीक अरजुन खरगे जो है वहाँ के local leader थे और उनकी home state में वहाँ पे victory हासिल करना मतलब ये अशोटी दी जा रही थी कि मलीक अरजुन खरगे की बज़ा से यहाँ पे victory हासिल हुई है और इसलिए मलीक अरजुन खरगे जो है President अगर बनाए गए है तो Congress ने बिल्कुल सही किया है ये इनसान जो है बिल्कुल सही साबित हो रहा है इसकी credibility जो है वो सही साबित हो रही है credibility इसकी बढ़ रही है President की post के लिए इस तरह से हम करनाटका के अंदर shifting paradigums की बात करते है हम करनाटका के अंदर political parties की बात करते है identity politics की बात करते है तो आज के इस वीडियो में वस इतना ही मिलेंगे आपके साथ एक और नया topic लेके और साथ ही साथ अगर आपको इस lecture का PDF चाहिए तो आप इस वीडियो की description में जा सकते है वहाँ पर telegram channel का link दिया होगा वहाँ से आप telegram channel जोइन कर सकते है और PDF हासिल कर सकते है तो ठीक है फिर मिलते हैं आपके साथ एक और नई वीडियो में कब तक आप सबको धन्यवाद